हाई गाईज क्या आल है आप सभी के और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इसी बारे में कि क्लास 11 हम लोगों के स्कूल के तरफ से हमें क्या प्रिफरेंसेज मिलती है अगर हम लोग क्लास 11 में हैं क्या हमें क्लास 11 के फाइनल एजम में फेल कर दिया जाता है या फिर नहीं किया जाता है अगर आप गवर्मेंट स्कूल से बिलॉग करते हो अगर आप सेंटरल गवर्मेंट स्कूल से बिलॉग करते हो या निकी के वी या फिर अगर आप किसी और गवर्मेंट स्कूल से आओंगा कि किसमें क्याम डिफ्रेंस मिलती है किसमें आप फेल होते हो ग्लास 11 में और किसमें नहीं तो इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से देखना और है इस वीडियो का लाइक टार्गेट है 500 लाइक तो वह ज़रूर करना मिलते इंट्रो के बाद और डिसकस करते हैं साड़ी चीजों के है गाइस मिरा नाम इरितुराज और मैं हुआ आपका दोस्ट जो कि इस चैनल के थुरू आप सभी तक वो इंफॉर्मेशन पहुंचाने की कोशिश करता है जो कि आपको जाननी जरूरी है अब बेसिकली सबसे पहले वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं आपको बता दू कि एक बहुत ही अच्छी सर्प्राइज है आप सभी लोगों के लिए क्यूंकि आर अकैडमी चैंपियंशिप लीग वापस आ चुका है दुबारा और अब से फिर दुबारा से एवरी वेडनस डे वेडनस डे यानि कि बुदवार आपको पता ही होगा तो एवरी वेडनस डे को आपका फिर से होने वाला है आर अकैडमी चैंपियंशिप लीग जिसमें कि आपके डिफरेंट सब्जेक्ट्स के एक्जाम होंगे और उसके बाद आप जीत सकते हो डिफर इस अकॉर्डिंग है कि rank 1-10 वालों को मिलेगा 10,000 रुपीज तक का price rank 11-30 वालों को मिलेगा प्राइजेज वर्थ रुपीज 5,000 और rank 31 से 50 वालों कम मिलेगा प्राइजेज वर्थ रुपीज 3,000 इसमें एन्रॉल करने का कोई भी पैसा नहीं लग रहा है कोई भी चार्जेज नहीं लग रहा है तो आप लोग सभी इसमें एन्रॉल कर सकते हो और अपने आपको टेस्ट कर सकते हो साथ ही में ये अच्छे प्राइजेज जीत भी सकते हो तो मेक शूर करो कि दुवारा से इस अर्न अकाडमी चैंपियोंसीफ लीग में आप पार्ट ले रहे हो और एवरी वेड़नस डे आट 6 पीम जिसमें कि आपके डिफरेंट सब्जेक्ट्स टेस्ट होंगे औ तो make sure to take a part आपको सारे links description में मिल जाएंगे और ये बिल्कुल free है अब आ जाते हम लोग वीडियो पे तो अपना जो class 11 है उसमें हम लोगों को सबसे बड़ी ये confusion रहती है कि class 11 में हम लोगों को back लग सकता है अब जब मैं class 11 में ता तब भी मुझे भी ये चीज़ों की like कु जाइस थी अब एक चीज़ ऐसी बताऊंगा जो कि शायद तुम्हें हिला दे शायद because I was a non-attending student यानि कि मैं non-attending student था तो मैंने अपने class 11 की exam दी तक नहीं थी यानि कि मैं अपने class 11 की exam देने school में भी नहीं गया था अब तुम लोग सभी ये बात सोच के बहुत जादा basically वही schools कराते हैं जो कि mid-range के school है mid-range बोले तो जहां पर mid-range की fees होती है mid-range की facilities होती है लेकिन जो high range वाले school होते हैं वो कभी भी non-attending नहीं कराते हैं ठीक है और खास करकि जो low range वाले school होते हैं उनके पास तो उनके affiliation ही नहीं होती है उनके affiliation दूसरे school से लिए होती है तो य पर यहां पर क्लास 11 वाले बच्चों को फेल कर दिया जाता है अगर उनका पर फेल वारा रहता है तो हाँ वहाई फेल हो जाते हैं क्लास 11 में पर बहुत सारे ऐसे बोर्ड है इस्पेशली जारकंट बोर्ड हो गया और भी बहुत सारे बोर्ड जहां पर फेल जेनरली नहीं करते हैं बच्चे और वहां पर भी वही नॉन अटेंडिंग वाली बात हो जाती है तो अगर आप गवर्मेंट या फिर अगर आप स् उसका मतलब ये नहीं है ये बिलकुल मैं आपको बस इंफॉर्मेशन प्रवाइड करना चाहरा हूँ ये वीडियो सिर्फ और सिर्फ उसी लिए बनाई जा रही है अब मैं आपको बता दू एक और चीज कि अगर आप सेंटरल गवर्मेंट से बिलॉंग करते हैं अगर आप किंद्रे विद्याले स्कूल से हो basically तो मैं आपको ये चीज बता देना चाहता हूँ किंद्रे विद्याले class 11 में आपको definite fail करेगा अगर आपकी performance fail वारी रहेगी तो ठीक है हलका फुलका वो लोग अपने तरफ से try करते हैं कि आपको pass करा दिया जाए अगर आप fail कर रहे होत होता है अगर आप किंद्रे विद्याले से ब्लॉंग करते हो तो आपको ये चीज पता होना चाहिए कि आपको मेहनत करना compulsory है आपको मेहनत करना compulsory है लेकिन फिर भी class 11 के जो exams होते हैं वो आपका school ही देखता है वो बाहर का कोई इंसान आके नहीं देखता है तो किंद्रे में basically बच्चों को fail कर दिया जाता हो क्योंकि personal experience में बता रहा हूँ क्योंकि मेरे ही भाई बहन और ऐसे भी बहुत सारे लोग है मेरे friends भी है जिनको की class 11 में fail कर दिया गया था उनके poor performance के कारण ठीक है अब हम लोग आ जाते है private school पे जो कि totally private होते हैं like हम लोग कह सकते Delhi public school DAV and all that जो कि totally private होते हैं बिलुकुल private उन लोगों के लिए मैं यह बता देना चाहता हूँ कि आप लोगों के case में 90% case असा होता कि आपको class 11 में fail नहीं किया जाएगा except those school जो की बहुत ज्यादा करे हैं या फिर उस चीज के लिए जाने जाते हैं अपने करे like syllabus और अपने करे routine और तब इच्छर दियोगी कि हमारे school में class 11 में बच्चों को fail कर दिया जाता है but in my case जिस school में मैं पढ़ता था और जिस जो भी mid range के school होते है normal school याने की convention को कहते हैं हम लोग तो उन सबी school में ज्यादा तर क्या होता है कि वो लोग बिलकुल ही pass कर देते हैं और किसी भी बच्च जो को या फिर fail करते होंगे जो कि normally उन schools में होता है जो कि disciplines के लिए जाने जाते हैं अभी मैं आपसे एक सवाल करना चाहूँगा नीचे आप comment जरूर करना कि आपके school का personal record क्या रहा है कि आपके seniors जो कि class 11 में थे क्या उन्हें fail किया गया था या नहीं आप ये नीचे comment करके जरूर बताना और ये जरूर आप नीचे comment करना थुरा सा time निकाल के कर लेना ठीक है लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दू कि यहाँ पर अगर आप ये सोच के दिमाग में चलोगे कि मेरा school मेरे को fail नहीं करता है तो मैं पढ़ू ही क्यों तो ये चीज मैं आपको बता आपको बता दू कि आपको बता दू कि एक अगर हम लोग बिल्कुल conclusion पर आई इस video की तो जो private schools होते हैं वो generally किसी भी बच्चों को fail नहीं करते हैं जो central government वाले school होते हैं उनके साथ 50-50 chances होता है क्योंकि अगर बच्चा हलके फुल के नंबर से पास हो रहा है तो उसे grace दे के पास कर देते हैं नहीं तो अगर बहु नीचे comment करना और आपके school में क्या प्रथा चली आ रही है वो भी comment करना वीडियो पसंदा ही हो informative लगी हो तो like करना like target अपना पूरा करना है और चैनल को 30 के सब्सक्राइबर पहुचाना है 12 December से पहरे तो पूरी जान लगाते नहीं ठीके और तिल देन अपना ख्याल लगना बाबाई तेक केर एंड पूरा किसे मरना मरे बोलो स्वाहा अपना काम चाल राय बोलो स्वाहा अपना नाम चाल राय बोलो स्वाहा